Hello friends, welcome to my channel Priyanka kitchen zone. Friends, आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी स्वाद और सेहत से भरपूर सुबह शाम में खाया जाने वाला हल्का फुल्का स्वादिष्ट नाश्ता। और इसे मैंने बनाया बिना किसी तेल के। सुबह का ब्रेकफास्ट हो, शाम की छोटी मोटी भूख लगी हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा है क्या बनाएं जो कि टेस्टी हो, हेल्दी हो, बनाने में आसान हो, साथ में फिलिंग वाला भी हो। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी इंस्टेंट जालीदार टेस्टी Appam की रेसिपी। और ये Appam देखिए कितने ज़्यादा नरम मुलायम बने हैं बिना किसी तेल के, बिल्कुल परफेक्ट। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैं शेयर करूंगी इंस्टेंट चटनी की रेसिपी। और ये चटनी बहुत बहुत टेस्टी, साथ में हेल्दी भी है, बेस्ट कॉम्प्लीमेंट करती है Appam के साथ में। तो ये हमारा जालीदार हेल्दी टेस्टी Appam जो कि बहुत नरम मुलायम बना हुआ है, साथ में चटनी तो बेस्ट कॉम्प्लीमेंट कर रही है। इतनी हेल्दी रेसिपी ट्राई करना तो बनता ही है। बिना तेल का नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ग्राइंडर जार। इसमें डाल देंगे हम एक कप भर के सूजी। जितनी मैंने यहाँ पे सूजी ली इसका आधा हम डाल देंगे इसमें दही। तो मैंने यहाँ पे लिया है हाफ कप होममेड दही। साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच नमक। सबको मिलाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप पानी। अभी इतना डाल देते हैं, बाद में ज़रूरत पड़ी तो और ऐड कर देंगे। सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। और यहाँ पे जो हमारा Appam का बैटर है मैंने बना लिया है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे टोटल एक कप पानी यूज़ किया है। आधा कप मैंने आपको दिखाया था, आधा कप मैंने बाद में ऐड किया था। तो Appam का जो बैटर है अच्छे से बन गया है, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। बहुत गाढ़ा कर देंगे तो Appam अच्छे से बनेगा नहीं। तो ये हमारा Appam का जो बैटर अच्छे से बन गया है, बिल्कुल परफेक्ट। इसको हम साइड में कर देते हैं। फटाफट बना लेते हैं चटनी जो कि इसके साथ में बहुत अच्छी लगती है। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है चटनी वाला जार। इसमें डाल देंगे हम आधा कप भुना हुआ चना, साथ में डाल देंगे एक कप भुनी हुई मूंगफली। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को भून लिया, छिलके को हटा के निकाल दिया है। साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। तो मैंने यहाँ पे आधी चम्मच नमक लिया है। खटास के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक नींबू का रस। आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे दही डाल सकते हैं या इमली का रस डाल सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे ली है तीन हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक का, तीन से चार कलियाँ मैंने यहाँ पे लहसुन के ली हैं। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ज़रूरत पड़ती है तो बाद में ऐड कर देंगे, पहले पीस लेते हैं। और ये हमारी इंस्टेंट लेकिन बहुत बहुत टेस्टी हेल्दी चटनी बनके तैयार हो गई है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। ये चटनी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती, इसलिए मैंने यहाँ पे बहुत पानी नहीं ऐड किया है। लेकिन ग्राइंडर जार में हल्का लगा हुआ है तो उसमें हम डाल दें थोड़ा सा पानी। हल्का पानी डालने के बाद में इसको घुमा के निकाल लेंगे। तो है ना कितनी आसान लेकिन कितनी टेस्टी चटनी, बहुत अच्छी बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। सबको अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पे आपकी मर्जी है, आप चाहें इसको ऐसे खा लीजिए या आप चाहें टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ा तड़का डाल दीजिए, तड़के से और अच्छी लगेगी। तो मैंने यहाँ पे लिया है तड़का पैन। इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच तेल का। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे।
साथ में डाल देंगे इसमें आधी चम्मच राई दाना। मेरे पास करी पत्ता नहीं है, आपके पास करी पत्ता है ज़रूर डाल दीजिएगा, उससे और अच्छा टेस्ट आएगा। हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए तड़का अच्छे से बन गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। गैस बंद करने के बाद में इसमें हम डाल देंगे दो चुटकी हींग, एक चुटकी मैंने यहाँ पे लिया है लाल मिर्च का पाउडर, इसको डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। और ये हमारा बहुत टेस्टी चटनी का तड़का बन के तैयार हो गया है। इसको डालिए, चटनी बहुत बहुत टेस्टी बनती है। अब इसको डाल देंगे हम चटनी के ऊपर। तो यहाँ हम सारा तड़का एक साथ नहीं डालेंगे, पहले इसमें से हम एक चम्मच निकाल लेते हैं, डाल के अच्छे से मिला देंगे, बचा हुआ ऊपर से डाल देंगे डेकोरेशन के लिए। बहुत ही टेस्टी चटनी की रेसिपी है फ्रेंड, घर में रखे सामान से बन जाती है, टेस्टी है, साथ में हेल्दी भी है और Appam के साथ में तो बहुत बहुत टेस्टी लगती है। तो ये देखिए बचा हुआ मैंने सारा ऊपर डाल दिया है। तो ये हमारी इंस्टेंट लेकिन बहुत बहुत टेस्टी चटनी बन के तैयार हो गई है। इसको हम साइड में कर देते हैं और यहाँ पे देखिए जो Appam का बैटर है इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ चटनी हमारी तैयार हो गई है। Appam का जो बैटर है मैंने पहले से बना के रखा ही था। ये देखिए Appam हमारा फूला फूला बने, जालीदार बने, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है Eno Salt. इसमें से हम डाल देंगे छोटी आधी चम्मच, इतना बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है। इसको मिलाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक चम्मच पानी का, फटाफट मिला देंगे। इससे जो Appam बनेगा बहुत बहुत नरम मुलायम जालीदार बनने वाला है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको मिला दिया है। और Appam बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कटोरी ले ली इस तरीके से, आप कलछी भी ले सकते हैं ताकि जो हमारा Appam बने एक साइज़ का बनेगा। तो बस चलते हैं गैस की तरफ। गैस में मैंने यहाँ पे रखा है पैन, आप तवा ले सकते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और सेम कटोरी से हम डाल देंगे बीचों बीच में बैटर। ये देखिए बैटर बिल्कुल परफेक्ट है, तो आराम से शेप ले लेगा। आप कलछी ले लीजिए या कोई भी कटोरी ले लीजिए, कप ले लीजिए, उससे डालिएगा तो हमेशा आपका एक बराबर बनेगा। अब अपने आप ऊपर की परत सूखती जा रही, जालीदार बनती जा रही है, देखिए। और इसको पकने के लिए गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, यानी मध्यम आंच पे। कुछ भी नहीं करना, आराम से ये पक जाएगा। जब ऊपर का जो लिक्विड है ड्राई हो जाएगा, जाली अच्छे से पड़ जाएगी, इसका मतलब है आराम से ये पक गया है। तो एक Appam को एक मिनट लग जाता है आराम से पकने में। और यहाँ पे देखिए Appam पूरा ड्राई हो गया है, जाली कितनी अच्छे से पड़ गई है, बहुत ही फ्लफ़ी हो गया है। तो बस ये तैयार हो गया, इसको निकाल लेते हैं। बिना एक बूंद तेल के भी देखिए कितने अच्छे से पैन से छोड़ दिया इसने, बिल्कुल परफेक्ट। कलर कितना अच्छा आया है। तो ये देखिए हमारा बहुत बहुत टेस्टी फ्लफ़ी Appam बनके तैयार हो गया है। तो ये हमारा एक मिनट के अंदर एक Appam बनके तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कितनी परफेक्ट जाली आई है, कितना सॉफ्ट, कितना फ्लफ़ी बना हुआ है और कितना अच्छा कलर भी आ गया है, अच्छे से सिक गया है, बिल्कुल परफेक्ट। इसको हम साइड में कर देते हैं, एक और बना के तैयार कर लेते हैं।
तो यहाँ पे मैंने फिर से गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। अगर आपको लगता है तवा बहुत गर्म है तो आप गैस को बंद कर दीजिए, लेकिन गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे तो आराम से बन जाएगा। और इतने बैटर में आपका छः से सात Appam आराम से बन जाते हैं। तीन से चार लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट नाश्ता है। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा या पैन नहीं है फिर आप कैसे बनाएंगे, तो आप लोहे के तवा लीजिए जिसमें आप बनाते हैं रोटी पराठा। तवे को हल्का गर्म कर लीजिए, उस पर डाल दीजिए एक चम्मच तेल। तेल को हल्का सा गर्म करके फैला दीजिए, तवे को बिल्कुल क्लीन कर दीजिए। उसके बाद आराम से बनाइए, बहुत अच्छे से बनता है, बिल्कुल नॉन स्टिक तवा हो जाएगा आपका। गैस की फ्लेम को मीडियम करके ही बनाना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये भी सिक गया है, ऊपर से ड्राई हो गया, नीचे से क्रिस्पी हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने ये रेसिपी नहीं ट्राई की है जरूर ट्राई करिएगा। मस्ट ट्राई रेसिपी है, बिना तेल के बनी हुई है, हेल्दी है, टेस्टी है, बनाना कितना आसान है। सेम इसी प्रोसेस में हम सारा बना के तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सारे Appam को बना के तैयार कर लिया है। एकदम परफेक्ट नरम मुलायम जालीदार Appam बन के तैयार हो गए हैं, ये देखिए। और जितना मैंने यहाँ पे सूजी ली थी 1 कप, उतने बैटर में हमारा सात से आठ Appam आराम से बन गया है। तीन लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। साथ में जो चटनी है वो मैजिक है, मैजिक। इतना अच्छा कॉम्प्लीमेंट कर रही है Appam के साथ में। बेस्ट रेसिपी है, मस्ट ट्राई रेसिपी, जरूर ट्राई करिएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की बिना तेल की बनने वाली ये हेल्दी टेस्टी Appam की रेसिपी, साथ में ये इंस्टेंट चटनी की रेसिपी जो कि बहुत हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है, पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो और वीडियो में लगने वाली मेरी मेहनत पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ में वीडियो को हर जगह शेयर करें। चैनल पर नए हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस तरीके की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए आगे भी लाती रहूँ।